मित्रों नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का स्वागत है सीधे तौर पे surepathshala यूट्यूब चैनल पर। और मैं आपके लिए, मैं Govind Sir आपके लिए लेकर आया हूं बड़ा ही इंपॉर्टेंट सेशन जो संविधान के महत्वपूर्ण अनुच्छेदों पर आधारित हैं, माने इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पे हम लोग बात करेंगे। तो जो उसकी विस्तार से जानकारी होगी वो भी मैं आपको बताऊंगा। और सबसे बड़ी बात है, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि ये जो भारतीय संविधान के इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके सिलेक्शन का आधार बनेगा। ठीक है, तो बच्चों देख लेते हैं। सबसे पहले हम देख रहे हैं कि अनुच्छेद 1 में क्या लिखा हुआ है। और जब बात आर्टिकल 1 की हम लोग करते हैं तो लिखा है कि संघ का नाम और उसके राज्य क्षेत्र माने इंडिया राज्यों का संघ होगा। और वैसे भी हमें पता है कि भारत क्या है, राज्यों का संघ है। आर्टिकल 1 में इसकी जानकारी मिलती है, माने ये भाग 1 के अंतर्गत आता है। बात करें अनुच्छेद 2 की तो लिखा है कि नए राज्यों का प्रवेश, स्थापना। जब भी नए राज्य बनते हैं, नए राज्यों के केस में यह है कि बिल्कुल नया राज्य बन सकता है या फिर किसी एक या दो राज्यों को काट के उसको हम संयुक्त करते हैं, इकट्ठा करते हैं, तो उस केस में भी जो है हम इसी आर्टिकल के अंतर्गत चीजों को मैनेज करते हैं, राज्य बनता है। अनुच्छेद 3 की बात कर रहे हैं, नए राज्यों का निर्माण, वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं, नामों में परिवर्तन आदि का प्रावधान किया गया है, माने आर्टिकल 3 के द्वारा ये प्रावधान किए जाते हैं। हम आ गए हैं। वैसे अगर संविधान के भाग 1 की बात करें तो उसमें 1, 2, 3, 4 अनुच्छेद दिए गए हैं, चौथा निश्चित है। बात 5 की करें तो 5 से लेकर के 11 के बीच में संविधान का भाग दूसरा आता है और हम 5 में चर्चा करने जा रहे हैं। संविधान के प्रारंभ पर नागरिकता, ये प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद 9 के बारे में बोला गया है कि विदेशी राज्य की नागरिकता स्वेच्छा से अर्जित करने वाले व्यक्तियों का नागरिक न होना, ये प्रावधान इसमें किया गया है, नागरिकता संबंधी प्रावधान। अनुच्छेद 11 में आते हैं, संसद द्वारा नागरिकता के आधार पर विधि द्वारा विनियमन किया जाना, इसकी जानकारी दी गई है। अनुच्छेद 13 की अगर हम बात करें तो सीधे तौर पे मूल अधिकारों से असंगत या उसका अल्पीकरण करने वाली विधियों की बात करी गई है। माने जानना जरूरी है कि 12 से लेकर के 35 के बीच में, ध्यान सुनिए, अनुच्छेद 12 से लेकर के 35 के बीच में हमारा संविधान का भाग तीसरा आता है और इसे हम मौलिक अधिकारों के अंतर्गत शामिल करते हैं। माने ध्यान रखिएगा कि भारतीय संविधान का मैग्ना कार्टा अधिकार पत्र की अगर हम बात करें तो वह फंडामेंटल राइट माने कौन सा, संविधान का भाग 3 कहलाता है, जिसमें अनुच्छेद 12 से लेकर के 35 के बीच में अनुच्छेदों को शामिल किया गया है। इस बात पे गौर करेंगे। बात करते हैं 14 की, विधि के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षण का प्रावधान किया गया है अनुच्छेद 14 में। ध्यान रखेंगे, माने विधि माने कानून, माने संविधान की नजर में सभी बराबर हैं, इस बात पे गौर करेंगे।
बात करते हैं अनुच्छेद 16, सीधे तौर पे लिखता है लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता। माने अनुच्छेद 16 में लोक नियोजन में अवसर की समानता की बात करी गई है। जब भी सरकारी कोई व्यवस्था आएगी तो सबको बराबरी का मौका मिलेगा। हालांकि मैं एक आपको जानकारी दे दूं कि लोक नियोजन में अवसर की समानता के विरोध में काम करता है या उल्लंघन करता है वो है आपका आरक्षण की व्यवस्था, क्योंकि जब सबको बराबरी की बात करी गई है तो आरक्षण इस व्यवस्था के अपोजिशन में जाता है। इस बात पे गौर करेंगे। बात करते हैं अनुच्छेद 17 की, तो अनुच्छेद 17 के बारे में बच्चों बता दें अस्पृश्यता का अंत, और इसको हम अंग्रेजी में कहते हैं अनटचेबिलिटी, माने छुआछूत की समाप्ति की बात अनुच्छेद 17 करता है। सीधे तौर पे महात्मा गांधी जी की विचारधारा से प्रेरित है अनुच्छेद 17, क्योंकि महात्मा गांधी जी भी विरोधी थे, माने छुआछूत नहीं होना चाहिए, सभी का बराबर से सम्मान होना चाहिए। बहुत सुंदर। अगली बात बच्चों करते हैं, पढ़ते जाना है मन से। अनुच्छेद 18 की बात करते हैं, उपाधियों का अंत। जब बात उपाधियों के अंत की करते हैं तो राजा, महाराजा, नवाब, कुंवर सिंह, राजाधिराज, ऐसी जो उपाधियां हैं वो समाप्त करता है अनुच्छेद 18। लेकिन जानना जरूरी है प्यारे से भैया कि अगर भारत रत्न, ठीक है, अगर भारत रत्न है वह दिया जा सकता है, उसे हम अनुच्छेद 18 के अंतर्गत उपाधियों का उल्लंघन नहीं मानेंगे, इस बात पे गौर करेंगे। जब बात करते हैं हम, सोचिए, जब बात करते हैं शिक्षा की उपाधि, जिसको हम डॉक्टर, प्रोफेसर, इंजीनियर के रूप में जानते हैं, वह उपाधि डिग्री दी जा सकती है। प्रोफेसर विनय कुमार XYZ कोई भी, तो वो लिखा जा सकता है, उसे हम उपाधियों के उल्लंघन में शामिल नहीं करेंगे। और यहीं पर जानकारी है कि जो सेना के जवान होते हैं, सूबेदार, मेजर, है ना, वरिष्ठ अधिकारी होते हैं आर्मी के, वो अपनी उपाधि धारण कर सकते हैं, उसे अनुच्छेद 18 का उल्लंघन नहीं माना जाएगा। इस बात पे गौर करिए, मैं बात उपाधियों के अंत की कर रहा हूं। जानकारी मिलती है अनुच्छेद 19 में प्रेस की स्वतंत्रता की आजादी की बात। तो मैं आपको बता दूं बच्चों, जब बात 19 की करते हैं तो इसमें बोलने की आजादी, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की बात करी गई है। यह भी जानना जरूरी है कि प्रेस की स्वतंत्रता का स्पष्ट प्रावधान देखने को नहीं मिलता है भारतीय संविधान में, जबकि वाक एवं अभिव्यक्ति बोलने की आजादी के अंतर्गत प्रेस की आजादी को हमने अंतर्निहित माना है, हमने उसको मान लिया है। इस आधार पर अनुच्छेद 19 से काफी इंपॉर्टेंट है। वैसे मैं आपको बता दूं, जब बात लोकतंत्र की करते हैं, तो ध्यान रखना दोस्तों, लोकतंत्र के जो है चार स्तंभ हैं और उसमें सबसे पहला है कार्यपालिका, अगला है न्यायपालिका, अगला है विधायिका और अगला है आपका प्रेस। माने लोकतंत्र जो बना हुआ है, जो तैयार होता है, सधा हुआ होता है चार खंभों पे, माने कार्यपालिका, न्यायपालिका, विधायिका और मीडिया अथवा प्रेस जो है वो भी उसी व्यवस्था का पार्ट है। इस बात पे गौर करिए। अगले विषय पे चलते हैं। अरे मैंने इसको ये कर दिया, चलो कोई बात नहीं, अभी बच्चों मैं कर देता हूं, गलती से मैंने इसको, अभी सेट होता है बच्चों, थोड़ा सा समय लगाएं, लाइन पे रहिए। चलिए, तो बच्चों हमने बात कर ली थी सीधे तौर पे आर्टिकल 19 तक की बात करी है। मैं अब बढ़ता हूं 19 के बाद में 21 तक मैं पहुंच गया हूं। ठीक है, तो 21 की बात बच्चों क्या है कि प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता सीधे तौर पे भारतीय संविधान के अंतर्गत यह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रावधान अनुच्छेद 21 प्राण दैहिक स्वतंत्रता की बात करता है। बात कर रहे हैं 21 का की बच्चों, तो जानना जरूरी है कि 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को, बालकों को शिक्षा के अधिकार की बात करी गई है। और 21A की बात करते हैं तो 21A माने ये मूल संविधान में नहीं था, इसको बाद में संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है। इस आधार पे ये जो है काफी इंपॉर्टेंट है। 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को शिक्षा के अधिकार की बात अनुच्छेद 21 करता है। बहुत सुंदर प्रयास, पढ़ते जाइए, आप नोट जरूर कर लेना अपने रजिस्टर पे, जिससे कि संविधान की ये जानकारी जो है वो आप तक पहुंच पाएगी और आप पहले से अच्छा महसूस करेंगे। आर्टिकल 23 की बात करें, मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम का प्रतिषेध किया गया है। माने कोई भी मानव की, माने ह्यूमन की खरीद फरोख्त नहीं कर सकता, उसके साथ गंदा व्यवहार नहीं कर सकता। सीधे तौर पे आर्टिकल 23 इस बात की जानकारी देता है। अच्छा, मैं आपको बता दूं बच्चों, बीच में कुछ आर्टिकल छूटे हुए हैं तो उसको महत्वपूर्ण आर्टिकल के अंतर्गत हमने इनको शामिल किया है। बाद बाकी जो छोड़े हुए हैं वो आप अपना व्यक्तिगत पढ़ सकते हैं। तो पहले आप इनको तैयार कर लेना, उसके बाद उन आर्टिकल्स को भी आप देख सकते हैं। अगली बात लिखिए, अनुच्छेद 24 की बात करते हैं तो कारखानों आदि में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध, माने 14 वर्ष तक के बालकों की बात इसमें करी गई है। इस बात को बच्चों ध्यान में रखेंगे। अगला लिखा है अनुच्छेद 25 माने अंतःकरण की और धर्म के अबाध रूप से मानने, आचरण और प्रचार करने की आजादी की बात जो है वह सीधे तौर में इसमें करी गई है। इस बात पे गौर करेंगे, धर्म के अंतःकरण, धर्म के अबाध रूप से मानने की बात। यहां ध्यान रखिएगा बच्चों, अनुच्छेद 25 की अगर हम बात करें तो अनुच्छेद 25 सीधे तौर पे 5 का की व्यवस्था करता है। और अगर हम 5 का की व्यवस्था का मतलब आपको बताएं तो वह यह है कि सिख संप्रदाय माने जो सिख लोग होते हैं उनके 5 महाव्रत, इसमें स्पेशली महाव्रत की बात करें तो जो कटारी रखने का अधिकार है, सिखों को कटारी रखने का अधिकार जो है वो आर्टिकल 25 के अंतर्गत ही मिलता है। जब बात 5 का की करते हैं तो जानना जरूरी है कि सिखों के केस, कंघा, कड़ा, कृपाण जिसको आप कटारी कहते हैं, और बात कर रहे हैं कच्छा की बात कर रहे हैं। तो बच्चों ध्यान रखेंगे ये 5 महाव्रत सिखों के हैं, जिसमें से जो कृपाण कटारी रखने का अधिकार उन्हें प्रदान करता है धर्म के अंतःकरण की अबाध रूप से मानने के लिए, वह आर्टिकल कौन सा है? 25 है। इस बात पे गौर करिए। अगली बात करते हैं अनुच्छेद 26, काफी इंपॉर्टेंट, ढेर सारे बच्चे जुड़ रहे हैं, मस्ती के साथ पढ़ते जाएंगे। अनुच्छेद 26 की बात करें, धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता की आज जानकारी मिलती है इस व्यवस्था के अंतर्गत। अगला लिखा है अनुच्छेद 29, अल्पसंख्यक वर्गों के हितों के संरक्षण की बात आर्टिकल 29 करता है। अल्पसंख्यक की अगर हम बात करें तो जो माइनॉरिटी समुदाय के लोग हैं, जहां संख्या उनकी कम है, उस आधार पर उनकी व्यवस्थाओं की माने उनके अल्पसंख्यक वर्गों के हितों माने उनके कल्याण के लिए योजना से संबंधित ये आर्टिकल बनता है। बात करते हैं अनुच्छेद 32 की, तो बच्चों आपको बता दें संवैधानिक उपचारों के अधिकार की बात करते हैं। अनुच्छेद 32 में संवैधानिक उपचार के अधिकारों का वर्णन है और इसमें अगर हम बात करें तो संविधान की आत्मा कहा है, माने संविधान की आत्मा और हृदय कहा है किसने? भीमराव अंबेडकर जी ने। किसको? अनुच्छेद 32 को। इस बात पर ध्यान रखें। जब बच्चों बात करते हैं अनुच्छेद 32 की, तो यहाँ पर एक अनुच्छेद आता है 226। मैं आपको बता दूं, यदि किसी भी भारतीय व्यक्ति के मूलाधिकारों के हनन का मामला बनता है तो वह अनुच्छेद 32 का सहारा लेकर के कहां सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकता है, और अनुच्छेद 226 का सहारा लेकर के वह हाई कोर्ट में अपील कर सकता है। इस बात पे गौर करिए। जब बात इन अनुच्छेदों की करें तो इसमें बच्चों क्या होता है कि 5 प्रकार की रिटें माने लेख जारी करके जो सर्वोच्च न्यायालय है, उच्च न्यायालय है, वह क्या करता है, आपके मूलाधिकार आपको प्रदान करने के लिए दिलाने की कोशिश करता है। इसलिए अनुच्छेद 32 और 226 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। 5 प्रकार की रिटों की जानकारी मैंने मूलाधिकार वाला जो वीडियो पढ़ाया है उसमें मैंने विस्तार से जानकारी दी है, आपको पढ़ना है। अगली बात करते हैं, लिखा हुआ है 39। तो सीधे तौर पे बच्चों 39 का की अगर हम बात करें तो समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता की बात करी गई है, कोई भेदभाव नहीं होगा और बराबरी के न्याय की बात लागू होती है 39 का के अंतर्गत, इस बात पे ध्यान रखेंगे। और निःशुल्क विधिक सहायता माने यदि कोई गरीब है, लाचार है, मजबूर है, तो उसको ज्यूडिशरी के द्वारा माने कह करके उसको हम क्या रिलैक्स प्रदान करते हैं, माने उनको हम एडवोकेट आदि उपलब्ध कराते हैं। ये सीधे तौर पे निःशुल्क विधिक सहायता के अंतर्गत आता है। वैसे मैं आपको बता दूं, जब बात डीपीएसपी की करते हैं तो इसका मतलब है डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट और राज्य के नीति निदेशक तत्वों का वर्णन संविधान के सीधे तौर पे 4 के अंतर्गत आता है। और जब बात 4 की करेंगे तो सीधे तौर पे संविधान के अनुच्छेद 36 से 51 के बीच में इन डीपीएसपी का वर्णन है, तो इस बात को भी ध्यान से आप समझिए।
अगली बात करते हैं अनुच्छेद 40, बड़ी इंपॉर्टेंट बात हो रही है, ग्राम पंचायतों के गठन। अनुच्छेद 40 की बात बच्चों अगर करें तो सीधे तौर पे ग्राम पंचायतों के गठन का प्रावधान किया गया है। जब ग्राम पंचायतों के गठन की बात करें तो सीधे तौर पे अनुच्छेद 40। अब एक क्वेश्चन बड़ा अच्छा सा बनता है कि जब संविधान में पहले से ही अनुच्छेद 40 के अंतर्गत ग्राम पंचायतों के गठन की बात करी गई थी तो फिर क्या ऐसी वजह रही कि 73वां संविधान संशोधन बाद में किया गया और पंचायतों को कानूनी दर्जा दिया गया। तो सीधी सी बात है बच्चों, ये ध्यान रखिएगा कि जब बात हम डीपीएसपी की बात करते हैं, माने राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में जो प्रावधान दिए गए हैं वो राज्य पर बाध्यकारी नहीं होते हैं। माने राज्य वो चाहे तो कानून बनाए या ना बनाए, इस वजह से अलग से संवैधानिक प्रावधान कर दिया गया और भाग 9 के अंतर्गत हमने पंचायतों को जोड़ा है। पंचायत का कार्यकाल 5 वर्ष का होता है और 5 साल के बाद उनके विधिवत चुनाव होते हैं। तो बात जब पंचायतों की करते हैं तो ये भी ध्यान में रखिएगा कि अनुच्छेद 40 के अलावा 73 को हमने इसीलिए बनाया, संशोधन किया जिससे कि उनको कानूनी दर्जा हम दे सकें। बहुत सुंदर, पढ़ते जाइए मस्ती के साथ, चिंता बिल्कुल नहीं करेंगे। हर हाल में आप सभी साथियों की जय हो विजय हो। 40 हमने क्लियर कर दिया है। अब हम बात करने जा रहे हैं 45 की। आरंभिक शिशु की देखरेख, 6 वर्ष से कम आयु के बालकों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की बात करी गई है सीधे तौर पे आर्टिकल 45 में। बात करते हैं अनुच्छेद 48 में, तो कृषि और पशुपालन के संगठन की अगर हम बात करें तो सीधे तौर पे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 48 ये कहता है एग्रीकल्चर को बढ़ावा देना, पशु जो है पशुपालन को बढ़ावा देना, ये प्रावधान करता है हमारे डीपीएसपी में। भारत कृषि प्रधान देश है, इस बात को समझिए। आगे लिखा है अनुच्छेद 48 का, और अनुच्छेद 48 का हमें जानकारी मिलती है पर्यावरण संरक्षण, संवर्धन, वन तथा वन्य जीवों की रक्षा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं प्रावधान काफी इंपॉर्टेंट है। माने इसमें अगर मैं आपसे कहूं तो पर्यावरण माने भारतीय संविधान की कितनी बड़ी खूबसूरती है कि भारतीय संविधान में पर्यावरण के संरक्षण को ध्यान में रखने के लिए कितनी बड़ी बात कही गई है। माने संविधान के आधार पे प्लस हर भारतीय का ये कर्तव्य होगा कि वह जो है पर्यावरण संरक्षण करे और अपनी उसमें हिस्सेदारी करे, क्योंकि बिना पर्यावरण संरक्षण के जीवन जो है वो अच्छा नहीं हो सकता, क्योंकि ढेर सारा प्रदूषण होगा और ढेर सारी बीमारियां होंगी। इसलिए हमारा कॉन्स्टिट्यूशन इस बात का प्रावधान करता है। भाई विश्वास मानिए, मेरे हिसाब से तो ये बहुत ही खूबसूरत प्रावधान है और इस प्रावधान को समय समय पर लागू भी किया जाता है। यहाँ मैं आपको जानकारी दे दूं कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 की अगर हम बात करें, इसको हम अम्ब्रेला एक्ट के रूप में जानते हैं, छाता विधान के रूप में जानते हैं, क्योंकि इस विधान के अंतर्गत कई सारे विधानों को शामिल किया गया। गौर करेंगे इस बात पे। नंबर आ गया है बच्चों 51 का, और 51 की अगर हम बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा में अभिवृद्धि का प्रावधान करता है अनुच्छेद 51। और यही 51 से हमारे डीपीएसपी समाप्त होते हैं। माने डीपीएसपी में मैंने आपसे कहा था कि 36 से 51 के बीच में डीपीएसपी होते हैं। ठीक है, यहां बच्चों जानना जरूरी है, एक अनुच्छेद 50 जो नहीं लिखा है, जो काफी इंपॉर्टेंट है, मैं बता दूं, कार्यपालिका को न्यायपालिका से अलग करने का प्रावधान अनुच्छेद 50 में देखने को मिलता है। और यह प्रावधान बनता है कि कार्यपालिका न्यायपालिका से अलग हो, जिससे कि न्यायपालिका स्वतंत्र तरीके से अपना काम कर पाए, इसमें किसी बाहरी व्यक्ति के या बाहरी किसी संस्था का हस्तक्षेप ना हो पाए। और वैसे भी न्यायपालिका का स्वतंत्र होना जरूरी है, क्योंकि जज या वो न्यायपालिका जब स्वतंत्र काम नहीं करेगी तो सीधे तौर पे जो न्याय मिलना चाहिए वो अन्याय में बदलेगा। इसलिए बहुत अच्छा प्रावधान है अनुच्छेद 50 का। बढ़ते हैं अगले आर्टिकल पे। तो अगला आर्टिकल हमारा आता है 51 का, मैं बता देता हूं भी आपको। चलिए 51 का की अगर हम बात करें तो बच्चों मौलिक कर्तव्य, ये ध्यान रखिएगा बच्चों, संविधान जब लागू हुआ था उस समय मौलिक कर्तव्य नहीं थे, इनको बाद में हमने 42वें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा है। गौर करिए। तो बात आती है 51 का, माने मौलिक कर्तव्य, फंडामेंटल ड्यूटी। स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश के आधार पर 42वां संविधान संशोधन 1976 में हुआ और उसके द्वारा ये जोड़ा गया। बात करते हैं अनुच्छेद 52 की, तो जानना जरूरी है भारत का राष्ट्रपति अनुच्छेद 52 के अंतर्गत प्रावधान करता है। बात अनुच्छेद 52 की करें सीधे तौर पे तो भारत का एक राष्ट्रपति होगा, ये प्रावधान देखने को मिलता है। अगली बात कर रहे हैं अनुच्छेद 53 की, कार्यपालिका की शक्ति का प्रावधान अनुच्छेद 53 में देखने को मिलता है। गौर करिए इस बात पे। पहली बार आने वाले सभी साथियों का दिल से कर रहा हूं स्वागत। पढ़ते जाना है, सीखते जाना है, चिंता आपको बिल्कुल नहीं करनी है। बात अनुच्छेद 57 की करें तो पुनर्निर्वाचन की पात्रता की बात करी गई है। कोई भी व्यक्ति भारत का जो राष्ट्रपति है वह दोबारा किन किन कंडीशंस पे पुनर्निर्वाचित हो सकता है, वह आर्टिकल 57 है और पुनर्निर्वाचन की पात्रता से जुड़ता है। बात करते हैं अनुच्छेद 60 की, तो राष्ट्रपति की शपथ का प्रावधान अनुच्छेद 60 में देखने को मिलता है। हालांकि ध्यान रखिएगा कि संविधान के किसी भी अनुसूची में राष्ट्रपति की शपथ का प्रावधान नहीं है, इस बात पे भी आप गौर करिए। अनुच्छेद 61 को देख लेते हैं तो अनुच्छेद 61 सीधे तौर पे कहता है राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया। जब राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया की अगर हम बात करें तो सीधे तौर पे यदि भारत के राष्ट्रपति महोदय संविधान में दी गई किसी व्यवस्था के विरोध में काम करते हैं तो उनके खिलाफ महाभियोग प्रस्ताव लाया जा सकता है। जब भी महाभियोग प्रस्ताव आएगा उन्हें 14 दिन पहले सूचना दी जानी जरूरी है और वह संसद के किसी भी सदन में सबसे पहले लाया जा सकता है, चाहे लोकसभा चाहे राज्यसभा। एक सदन आरोप लगाता है, दूसरा सदन उसकी जांच करता है। इसलिए महाभियोग की प्रक्रिया को हम कहां कहते हैं, इसलिए महाभियोग की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, पूछा गया है एग्जाम में, अर्ध इसको हम अर्ध न्यायिक प्रक्रिया के रूप में जानते हैं, माने क्वासी ज्यूडिशियल कहते हैं, माने आधी न्यायिक प्रक्रिया जैसी दिखाई पड़ती है। गौर करिए इस बात पे। अनुच्छेद 63 की बात करें, भारत का उपराष्ट्रपति माने भारत का उपराष्ट्रपति होता है, इस बात पे गौर करिए। अनुच्छेद 64 की बात करें भैया तो जानकारी मिलती है कि उपराष्ट्रपति का राज्यसभा का पदेन सभापति होना, इसका मतलब यह है कि उपराष्ट्रपति का पद इंपॉर्टेंट है, माने जब राष्ट्रपति महोदय नहीं होते हैं तो उपराष्ट्रपति महोदय अपने राष्ट्रपति के कार्यों को संभालते हैं। लेकिन यहाँ सबसे बड़ी जरूरी बात है कि उपराष्ट्रपति महोदय राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं, और जब पदेन सभापति होते हैं तो टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है कि पदेन सभापति को हम लोग पदेन को बोलते हैं एक्स ऑफिशियो, माने उनको जो भी सहयोग राशि मिलती है 4 लाख रुपया उनके सैलरी है, तो उपराष्ट्रपति महोदय को जो वेतनमान जो पैसा मिलता है वो उपराष्ट्रपति के रूप में नहीं मिलता है, वह राज्यसभा के सभापति के रूप में मिलता है। इस बात पे गौर करिए। यहाँ जानना जरूरी है, एक होते हैं सभापति, एक होते हैं उपसभापति। सवाल पूछा जाता है कि सभापति बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए, तो उत्तर आता है 35 वर्ष। माने जो राष्ट्रपति की न्यूनतम आयु है वही न्यूनतम आयु उपराष्ट्रपति जी की है, कितनी है? 35 वर्ष है। लेकिन जानना जरूरी है कि अगर बात उप सभापति की अगर हम करें तो उपसभापति सदस्य होता है काय का? राज्यसभा का सदस्य होता है, और राज्यसभा का सदस्य बनने की न्यूनतम आयु कितनी होती है? 30 वर्ष होती है। तो कंफ्यूज नहीं होंगे, सभापति माने क्या? 35, उपसभापति माने 30। ठीक है, अगली बात हम आ गए हैं सीधे तौर पे आर्टिकल आ गया है 72, और 72 की अगर हम बात करें तो राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति का प्रावधान मिलता है। राष्ट्रपति जी चाहें तो अलग अलग प्रावधान के अंतर्गत क्षमा जो है क्षमा कर सकते हैं, जो आपकी सजा मिली है उसके स्वरूप को बदल सकते हैं। वो सारी जानकारी हमारी सीधे तौर पर मिलती है अनुच्छेद 72 में। यहाँ पर एक आर्टिकल काफी इंपॉर्टेंट छूट रहा है, आर्टिकल 71 में बच्चों ध्यान रखना कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति महोदय के निर्वाचन में कोई विवाद की स्थिति आती है तो सीधे तौर पे सुप्रीम कोर्ट इनके मामले की सुनवाई करेगा। माने राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में हुए किसी भी विवाद का निर्णय अंतिम रूप से सर्वोच्च न्यायालय करता है, अनुच्छेद 71 को ध्यान में रखते हुए अनुच्छेद 71 के द्वारा। तो पढ़ते जाइए मस्ती के साथ, चिंता बिल्कुल नहीं करेंगे। अगली बात हम लोग करते हैं आर्टिकल 78, और 78 से पहले बताना जरूरी है कि प्यारे से भैया आर्टिकल 76 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और 76 को जानेंगे तो ये है कि इसमें महान्यायवादी की बात करी गई है।
है ना। आर्टिकल 76 में भारत के सबसे बड़े विधि अधिकारी, भारत के सबसे बड़े कानूनी अधिकारी की बात करते हैं, उन्हें भारत के महान्यायवादी के रूप में जानते हैं, जिनका वर्णन आर्टिकल 76 में है। भारत का महान्यायवादी वही बन सकता है जिसमें सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने के समान उसकी योग्यता हो। 76 को याद रखेंगे। बात आ गई है 78 के, प्रधानमंत्री के कर्तव्य राष्ट्रपति को जानकारी देने के संबंध में, माने प्रधानमंत्री के कुछ कर्तव्य होते हैं राष्ट्रपति को एडवाइजरी देने के संबंध में, इस बात पे गौर करिए। बात करते हैं अनुच्छेद 85, तो अनुच्छेद 85 में बच्चों ध्यान रखें लोकसभा का विघटन की बात करी गई है, राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है, गौर करिए। अनुच्छेद 93 के अंतर्गत प्यारे से भैया लोकसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को चुने जाने की बात की गई है। जब बात करते हैं लोकसभा के अध्यक्ष की, तो प्यारे से भैया जानना जरूरी है कि लोकसभा का अध्यक्ष को शपथ कौन दिलाता है, तो ध्यान रखेंगे कि लोकसभा के अध्यक्ष को कोई भी शपथ नहीं दिलाता है, वह सामान्य लोकसभा सदस्य के रूप में शपथ ग्रहण करते हैं, इस बात पे ध्यान रखें। तो प्यारे दोस्तों इस प्रकार से मैंने एक अच्छा सा इंपॉर्टेंट छोटा सा सेशन दिया है, और जब हम इस टॉपिक को आगे कंटिन्यू करेंगे तो इसका जो सेकंड पार्ट है, माने मैंने 93 तक आपको बता दिया है, इसके आगे जब हम डिकोड करेंगे तो उस क्लास को जरूर ज्वाइन करिएगा, और सेकंड वीडियो में मैं आपके लिए ये महत्वपूर्ण अनुच्छेदों को लेकर के आऊंगा। तो जय हो विजय हो, त्योहार की माने दीपावली की आपको हार्दिक शुभकामनाएं। हर हाल में आपको एक सिलेक्टेड कैंडिडेट के रूप में अपना त्योहार मनाना है, क्योंकि बात बड़ी सीधी सी है, जो कंपटीशन के जो छात्र छात्राएं होते हैं उनका त्योहार मैटर नहीं करता है। उनका त्योहार तो तभी होता है जब सरकारी वर्दी या किसी बड़े प्रशासनिक लेवल पर जब आप क्वालिफाई करके पहुंचते हैं, तब वो सच्चा त्योहार मनाने का समय होता है। तो फिर भी फैमिली के साथ जुड़े रहिए और जो है चिंता करने की जरूरत नहीं है। surepathshala यूट्यूब चैनल पे जल्दी से liveclass के माध्यम से आपकी आगे की स्टडी को क्या है कंटिन्यू किया जाएगा। तब तक के लिए शुक्रिया, thank you, जय हिंद।